सुप्रीम कोट ने राम मंदर केस में आज एक बड़ा फैसला दिया है कोट ने आदेश ये दिया है कि बीजेपी के बड़े नेताओं लालकृष्णा अरवानी मुर्ली मनोहर जोशी उमा भारती समेत 21 बीजेपी नेताओं पर अप्राधिक सास्जिश का मामला चलेगा कोट ने ये भी कहा है कि इस मामले में चल रहे दो अलग-अलग मामलों को कलब कर दिया जाए और राइबरेली में चल रहा मामला लखनओं में ही चलेगा कोट ने आज अपना आदेश पढ़ते हुए ये कहा कि वो CBI की अपील को स्विकार कर रहे हैं और CBI ने कोट से ये मांग की थी कि बीजेपी नेताओं समेत अन्य आरूपियों के खलाफ आप राधिक साजिश का मामला जोडा जाए जहां तक कल्यान सिंग का सवाल है क्योंकि वो गवर्नर है इसलिए जब तक वो गवर्नर है उन पर मुखदमा नहीं चल सकता है इसके साथी सुप्रीम कोट ने ये भी कहा कि मामले की प्रती दिन सुनवाई होगी और केस किसी जच को ट्रांसफर नहीं होगा साथी इस इस मा कोड ने बोला है और दो साल के अंदर ट्रैल कंकुलूड करने के लिए बोला है जो कि बहुत महत्पूर्ण चीज है 21 साल से इस केज में कुछ भी नहीं हो रहा था कल्यान सिंग का बारे मनुने क्या का है कल्यान सिंग अभी जब तक राजपाल रहेंगे तब तक निशनल चार्ज 120B का फ्रेम करने के लिए के लिए के लिए के लिए के लिए के लिए